सब्सक्राइब करें हमारा चैनल मौमद वेस्ट फ्लॉक्स और बेल आइकन पर क्लिक करें लेटिस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए और ये बिल्कुल फ्री है हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू बेग मै चैनल मौमद वेस्ट फ्लॉक्स आज मैं आप लोग को बताऊंगा कि आप लोग लेप्टॉप जो है कम प्राइज में कहां से पर्चेस कर सकते हैं उससे पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है अगर आप लोग ने मेरा चैनल अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया है तो नीचे रेट कलर का बटन दिया गया होगा प्लीज उसको क्लिक करके सबस्क्राइब कर दें दोस्तों आप बोलते हैं कि एक नोटिफिकेशन नहीं आता दोस्तों नोटिफिकेशन जब ही आएगा जब आप लोग बेल आइकन को प्रेस कर देंगे उसके बाद ही आप लोग को मेरी सारी लेटिस्ट वीडियो मिल पाएगी चलिए फ्रेंट्स आप लोग को बताते हैं कि ये मार्केट कैसी है आज मैं मार्केट की तारीफ नहीं करने वाला हूँ इसमें मैं आप लोग को निगेटिव और पॉजिटिव कुछ चीज़े गिनाने वाला हूँ जिससे आप लोग को अंदाजा हो जाएगा कि ये मार्केट कैसी है और स्टार्टिंग की बात करें दोस्तो तो इस मार्केट में स्टार्टिंग लैपटॉप की 6,000 रुपे से हो जाती है तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा को इट मत कीजिएगा मैं आप लोग को पूरी नौलिज दूँगा कि आप लोग यहाँ से लैपटॉप पर्चेस करें या फिर ना करें ये फ्रेंट शुरू करते हैं आप लोग को बताते हैं कि यहाँ पे लैपटॉप सस्ते क्यों मिलते हैं उसका रीजन क्या है पहले मुझे भी यकीन नहीं होता था मैंने सर्वे किया काफी चीजों पे तभी मुझे पता चला कि यहाँ पे लैपटॉप सस्टे क्यूं मिलते हैं उसका रीजन क्या है जैसे कि 15,000 रुपे के लैपटॉप, 12,000 रुपे के लैपटॉप, 5,000, 6,000 रुपे में यहाँ पे मिल जाता है और कुछ कंडिशन सही भी होती है, कभी कंडिशन खराब भी होती है लैपटॉप की, तो आप लोग को पता नहीं चल पाएगा कि कैसे लैपटॉप से हैं अंदर उसकी क्या कंडिशन है, तो मैं इस मार्केट को तीन केटेगरी में डिवाइट करता हूँ जैसे तीन केटेगरी में लैपटॉप यहाँ पे आप लोग को मिलेंगे जो पहली केटेगरी दोस्तों यह है कि लैपटॉप जो होते हैं वो इमपोर्ट किये जाते हैं तुझ रूब头ो कुछ लड़टाप्स ऐसे होते हैं जो इंपॉर्ट किय जाते हैं रूपर्टाप्स से और जो सब्सक्राइब के बाहर की होते हैं जो customers online website से purchase करते हैं उसके बाद कुछ minor issues होते हैं उसको वापस कर दिये जाता है किसी कारा तो और वो refurbished laptop होते हैं वो भी इस shop में आम लोगों को मिल जाएंगे तीसरा दोस्तो मैंने पता किया तो मुझे पता चला वो company से direct वापस कर दिये जाते हैं कुछ उसमें minor issues होते हैं companies के उसमें नहीं आते तो इसलिए उसको वापस कर दिये जाता है तब ही ये shopkeepers इसको purchase कर लेते हैं और काफी कम दामों में बेज देते हैं तो अभी तक आप लोगों ने YouTube में जितनी वीडियोस देखी होगी इस सब तारीफ कर रहे होंगे कि आप इस market में विजट करिए और आप लोगों को काफी कम price में laptop मिल जाएगा और काफी अच्छे अच्छे laptop से हैं तो जाहिर सी बात है कम price में तो आपको यहां पर मिलने वाले हैं और जहां तक अच्छे ही quality की inbuilt की बात है तो वो depend करता है कि उसकी performance कैसी है उसका processor कौन सा अंदर लगा हुआ है तो वो depend करता है मैं आप लोग को इस वीडियो में बताऊंगा कि आप लोग इस market से purchase करिये के ना करिये दोस्तों मैं आप लोग को यही suggestion दोंगा कि अगर आप लोग नए हैं आप लोग ने अभी तक कोई laptop नहीं खरीदा है around 5000-6000 रुपीज तक आप लोग अगर invest करना चाते हैं तो definitely आप लोग इस market से laptop purchase कर सकते हैं क्योंकि 5-6000 रुपे के तो normal आजकल mobile आते हैं तो इतना तो आप लोग invest करी सकते हैं कि आप लोग 5-6000 रुपे का laptop यहां से purchase कर सकें और मैं आप लोग को यह कहूँगा कि आप लोग महेंगे laptop यहां से prefer ना करें यहां से purchase ना करें क्योंकि जो महेंगे laptop होंगे उसकी range की starting होगी 15-20-25-25 दोस्तों वो refurbished laptop भी हो सकते हैं imported laptop भी हो सकते हैं या company से वापस किये वाले laptop भी हो सकते हैं तो वो आप लोग purchase ना करें आप लोग को अगर 15-20,000 रुपए इंवेस्ट करना है तो आप लोग new laptops purchase करें ना कि आप लोग second hand type के laptops purchase करें जब आप लोग यहां visit करेंगे तो दुकंदार आप लोग को यही कहेगा कि यह new laptops हैं और इसमें कोई कमी नहीं है वो आप लोग को समझाने की कोशिश करेंगा मगर जितना मैंने survey किया है जितना मुझे पता चला है दुकंदारों से तब मुझे idea हुआ कि यह किस type के यहां पे laptops होते हैं क्यों comprise के होते हैं तो वही मैं आप लोग को यहां पर बता रहा हूँ कि आप लोग क्यों अपना पैसा वेस्ट ना करियें यहां पर दोस्तो मेरा काम है आप सब को guide करना आप सब को genuine चीज़ बताना सही चीज़ बताना ताकि आप लोग को knowledge हो सके कोई misguide आप लोग को ना करें आप लोग के लिए मैं इसी सब type की videos हमेशा मैं लाता रहता हूँ ताकि आप लोग को पता चल सके और मैं आप लोग से एक चीज़ और कहना चाहूंगा अगर आप लोग online purchase करना चाहते हैं तो आप लोग online payment transfer ना करें किसी के account में अगर आप लोग को वाकई पसंद आता है कोई भी laptop तो यहाँ पे आईए इस market में visit करिए और देखिए क्या-क्या varieties available है और आप लोग पैसा अच्छा invest करना चाहते हैं इसा नहीं है कि सारे laptops यहाँ खराब मिलेंगे बहुत से laptops ऐसे भी हैं जो बहुत अच्छी क्वालिटी के आपको यहाँ पे मिल सकते हैं बट आपको देखने की यहाँ पे एक बाद जरूरत पड़ेगी उसके बाद ही आप लोग purchase करिएगा otherwise purchase मत करिएगा मैं आप लोग को यही suggestion दोंगा और सारे payments mode यहाँ पे available हैं जैसे आप लोग credit card से payment करना चाहते हैं या फिर debit card से payment करना चाहते हैं यह आप लोग के उपर depend करता है सारी facilities यहाँ payment mode की available है और दोस्तों मैं आप लोग के लिए इसी सब्टाइप की आगे भी वीड अगर आप लोग को वीडियो पसंद आती हो तो नीचे लाइक का बटन दबा दें और चैनल को जादा से जादा सब्सक्राइब करें ताकि मुझे motivation मिलती रहेगी और मैं आप लोग के लिए इसी सब्टाइप की वीडियो चाहते हैं दोस्तों आज के लिए बस इतना ही मिलत नेक्स वीडियो में थैंक्स वर वाचिंग और वाचिंग और वाचिंग और आव नाइस जे